ये मोधी ठीके जाने से क्या होगा? विकास कार्य ठप हो जाएंगे, इसमें कोई संध्य नहीं है, लेकिन और क्या होगा? पडोसियों का तांड़ बढ़ेगा, पाकिस्तान फिर आतंग को बढ़ावा देगा, नशे की तसकरी बढ़ाएगा, लेकिन हम जवावी कारवाई करने की बचाए, हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे दूसरी तरफ, चीन कहीं बात ये सीमा के अंदर दाखिल होगा, तो कभी भारत को आख दिखाएगा, लेकिन सेना चातर भी कुछ नहीं कर पाएगी, क्योंकि सेना के हाथ बात दिये जाएंगे देमोग्राफिक चेंज होगा, देश में अवैर घुसपैटियों को घर जमाई बनाए रखने वाली नेता, क्या इने ही नागरिकता नहीं देंगे वोट के बतले इनी के सारे ये विक्टिम कार्ड भी खिलेंगे, और ये नाजाने अल्प सहकों को कौन सा हक और आरक्षन दिला देंगे यही नहीं नाजाने हमारी और कितनी जमीने वक्त बोर्ट की खाते में चली जाएंगी हमारा देश तो रहेगा, लेकिन यहां की जंग का बदल जाएगी नाजाने कितने कश्मीन और मुजफर फूर बनेंगे और कोई मोधी योगी नहीं होगा धर्मांदरन और गजवा ए हिंद को बढ़ावा मिलेगा ऐसे संगठनों पर दर्जवेस वापस ले लिये जाएंगे और जो एनाई ये ऐसी संसाओं पर कारवाई करते हैं उसके हाथ बाद लिये जाएंगे ना रहेगा धर्मांदरन कानून, ना रहेगा भारत में हिंदू बहुर संत्याग हर घर में एक केरला स्टोरी लिखी जाएगी हिंदू विरोधी कारे तेज होंगे सेकुलर नेता अगर आज हिंदू त्योहारों पर रोक लगाते हैं तो सोचिए कल जब मोधी ना होंगे तब क्या होगा हर शहर में ताहिर उसेन जैसे गुंडे, राजश्रितिक पार्टियों की शह पर पूरी तयारी के साथ हिंदू पर हल्ला दही बोलेंगे शिवलिंग का और कितना आप मान होगा और कितने का नहीया लाल अपनी जान कवाएंगे धन की रक्षा का देवाले राश्रि स्वेश सेवक संग, बजरंग दल या गौर रक्षकों की रक्षा कौन करेगा उनकी चीक सुनने वाला कोई नहीं होगा, सिर्फ हिंदू ही नहीं, बल्की गौमाता पर भी अत्यचार बढ़ जाएगा देश को मिले रोबाटिक पीम, जोर्ज सोरोज जैसे लोग एक बिलियन डॉलर का जोर सिर्फ इस लिए लगा रहे हैं कि देश का पीम बतल जाए तो सोचिए कि किस तरह रोबाटिक पीम दुबारा देश को मिल जाएगा, क्या ऐसा पीम देश विरोगी एंजियो को प्राबू कर पाएगा ऐसे में भारत को दुबारा आज की सिती में पहुचाने से फिर से 17 साल लग सकते हैं